अस्सलाम वालेकुम। ilm ki shamma में आज मैं आपको Pakistan की चंद वो खसूसियात से आगाह करूंगी जिसके बाद आपको पता चलेगा कि Pakistan को वो खसूसियात बहुत ही आला और मुमताज़ बनाती हैं और दुनिया की बहुत बड़ी मईशत साबित करती हैं। हो सकता है इन खसूसियात का इल्म आपको अभी तक ना हो, लेकिन इस वीडियो के देखने के बाद आपकी जानकारी में बहुत इजाफ़ा होने वाला है। सबसे पहली और नंबर वन खसूसियत ये है कि ये Pakistan दुनिया की छब्बीसवीं सबसे बड़ी मईशत है। ये एक एटमी ताकत है और इसमें दुनिया की मजबूत तरीन फ़ौज है। ये दुनिया की सबसे बड़ी मईशतों में से छब्बीसवें नंबर पर है। इसका दूसरा बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाला stock exchange, ये दुनिया की stock exchange में दूसरे नंबर पर है। Stock exchange, Pakistan stock exchange में आने वाली तेज़ी ने यह साबित कर दिया है कि पाकिस्तानी मईशत का पहिया तेज़ी से चल पड़ा है। Pakistan stock exchange की कारकर्दगी सबके सामने है। माशाअल्लाह बहुत ऊंचाइयों पर पहुंच चुकी है और बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है। पाकिस्तानी अफवाज अफरादी ताकत के साथ बैनुल अक़वामी सतह पर दुनिया का सातवां बड़ा मुकाम हासिल है। Pakistan अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन की खिदमत के लिए सबसे ज़्यादा तादाद में फ़ौज फ़राहम करता है। इसके साथ ही Pakistan के पास दुनिया का एक बेहतरीन तरबियत याफ्ता फ़िज़ाइया के पायलट हैं। उन्नीस सौ पैंसठ की जंग के दौरान Squadron Leader Mehmud Alam ने एक मिनट से भी कम वक्त में पाँच हिंदुस्तानी तैयारों को गिराने का आलमी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। नंबर तीन पे हैं दुनिया के चौथे होशियार तरीन लोग। Institute of European Business Administration के ज़रिए मुनक्किद सर्वे के मुताबिक 125 ममालिक से पाकिस्तानियों को पूरी दुनिया के चौथे ज़हीन तरीन अफराद में शामिल किया गया है। साइंसदानों, इंजीनियरों का सातवां सबसे बड़ा मजमुआ Pakistan में है। दुनिया के सबसे कम उम्र मुसद्दिका माइक्रोसॉफ्ट माहिरीन मरहुमा Arfa Karim और बाबर इकबाल दोनों का ताल्लुक Pakistan से है। हारून तारिक, अली मोइन नवाजिश और मूसा फ़िरोज़ आलमी सतह पर तस्लीम शुदा कामयाबी हासिल कर चुके हैं। अब नंबर चार पर है दुनिया का सबसे ऊपर कौमी तराना, यानी पूरी दुनिया के तमाम कौमी तरानों में सबसे पहले सबसे ऊपर हमारे कौमी तराने का नंबर आता है, यानी नंबर वन Pakistan का कौमी तराना। मुतासिर कुन, मुहर्रिक और ख़ूबसूरत शायरी Pakistan का कौमी तराना पूरी दुनिया में एक दर्जे का बेहतरीन धुन बनाती है। Hafeez Jullundhri के अल्फाज मौसीकार अहमद जी चागला ने तरतीब दिए। बेक वक्त ज़्यादातर लोगों ने तराना गाने का रिकॉर्ड भी Pakistan के पास है।
और नंबर पाँच पर है हैरत अंगेज़ नज़र आने वाला ख़ूबसूरती का नज़ारा आंसू झील, जो आंसू के कतरे की तरह है और वादी कागान में सोलह हज़ार चार सौ नब्बे फ़ीट की बुलंदी पर मौजूद है। वहाँ तक पहुँचना ख़तरनाक है और ख़तरनाक रास्तों से गुज़रगाह पर अगर वहाँ पहुँच भी जाया जाए तो वहाँ की जो नज़ारे हैं वो देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। एक जन्नत का नज़ारा है। अगर वहाँ जो भी पहुँच जाता है वो दुनिया से गाफिल होकर वहीं का होकर रह जाता है। Pakistan में सयाहती मकामात की बिल्कुल कमी नहीं और बहुत ही आला नज़ारे Pakistan में मौजूद हैं। दुनिया की छत ट्रा, ट्रांगो टावर्स, दुनिया का सबसे लंबा अमूदी पहाड़, Gilgit-Baltistan के साथ साथ दुनिया के दस आला तरीन चोटियों पर मुश्तमिल Pakistan को दुनिया की छत बना देता है। बेगाव ग्लेशियर कुतुबी ख़त्तों से बाहर दुनिया का सबसे तवील बर्फ़ानी निज़ाम है और वो भी Pakistan में मौजूद है। नेक्स्ट, Pakistan के अंदर The Khewra Mines Pakistan की कदीम तरीन दुनिया की नमक की दूसरी बड़ी कान है। इसकी तारीख़ 320 कबल मसीह में है, यानी इतनी बड़ी नमक की कान जिसका नमक बहुत कीमती है और हमारे यहाँ बहुत सस्ते दामों मिलता है, जबकि बाहर इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। हमें इसकी कदर करनी चाहिए। Pakistan का जो नमक है खेवड़ा का, वो बहुत बहुत कीमती नमक है और खाने में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद है। इसमें एक मस्जिद भी बनाई गई है जो कि पूरी नमक से बनाई गई है। इसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। इसके अलावा यहाँ इलाज भी किया जाता है, क्योंकि जो नमक है ये खेवड़ा का, ये इलाज के लिए भी बहुत मददगार साबित होता है। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क Pakistan में मौजूद है। Edhi Foundation Pakistan का सबसे बड़ा गैर मुनाफा बख्श समाजी बहबूद का इदारा है और ये Pakistan में दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क है। इसमें एम्बुलेंस के साथ साथ एयर एम्बुलेंस का निज़ाम भी मौजूद है। ये Pakistan की बहुत बड़ी कामयाबी है और Pakistan को इन तमाम चीज़ों से जो है वो दुनिया में सबसे मुमताज़ हैसियत हासिल हुई है और Pakistan दुनिया की नज़रों में बहुत आला मुकाम हासिल कर चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।